जब धोनी से पूछा इस दिगज को क्यों नहीं किया प्लेन 11 में शामिल मिला शांदार जवाब नमस्कार दोस्तों आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे चैनल पर जैसे कि आप सभी को पता है कि 26 मार्च को IPL में दिल्ली कैपिटल्स और चन्ने सूपर किंग्स की टक्कर हुई जिसमें सूपर किंग्स ने दिल्ली कैपिटल्स को चार विकेट से रॉन दिया इस जीत के साथ CSK की टीम पॉइंच टेवल में दो जीत के साथ बहले नंबर पर पहुंच गई हैं कल के मैच में दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से शिखर दवन ने सरवादिक 51 रनों की पारी खिली जिस कारण दिल्ली की टीम 147 रन बनाने में काम्याब रही चन्ने की ओर से डीजे ब्रावो ने सबसे अधिक 3 विकेट लिये चन्ने की तरफ से शेन वाटसन ने 44 रन बनाए और दिल्ली द्वारा 148 के लक्ष को 19.5 ओवर में 4 विकेट खोकर हासिल कर लिया धोरी ने जब टॉस के बाद अपनी टीम की प्लेइन 11 के बारे में कहा कि हमारी टीम में कोई बदलाब नहीं है तो उनसे पूछा गया कि आप शांदार फॉर्म में चल रहे खिलाडी फैप डियू प्लेसिस को जगा क्यों नहीं दे रहे हो इसके जवाब देते हुए धोरी ने कहा कि हमारी मजबूरी है हमारी टीम में चार से ज़्यादा विदेशी खिलाडी नहीं खेड सकती आने वाले मौकव पर हम फैप डियू प्लेसिस को शामिल करेंगे अभी समय बाकी है दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी परसंद आई तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरें आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवाद